कदरम जीत जी हमारा ही मंच था दोवाजार अठारा के विधान सभा के चुनाव थे आपने लोर्मी की जनता के बीच में आकर ही कहा था कि लोर्मी की जनता से मेरा दल का नहीं दिल का रिष्टा है और ये नारा पूरे लोर्मी के विधान सभा चुनाव में लगातार चलता र क्योंकि धरमजीत को धरमजीत बनाने आली जंता लोर्मी की है तो मैं तो अपने जिंदगी में कभी उनके रिंड से उरिंड हो नहीं सकता और मैं चाहे राजजीती में जहां पर भी रहूं या ना रहूं लोर्मी के इस सम्मान को इस प्यार को मैं अपने जीवन भर अपने दिल में रखा हूँ इसलिए मेरा दिल का रिस्ता है और ये मैंने ये दल नहीं दिल का रिस्ता है कब बुला था ये मैं बताता हूँ आपसे स्री दिग्विजय सिंग नर्वदा परिक्रमा मंडला आये थे और जब मैं वहां गया था उनके सम्मान के लिए तो प्रेस के लोगों ने मुझे से पूछा कि आप दिग्विजय सिंग का यहां पर स्वागत करने कैसे आये हैं तो मैं बला दिग्विजय सिंग इसे पुराना सम्मन्द है और ये दल का नहीं दिल का रिस्ता है और उस दिल के रिस्ते में मैं उनका सम्मान कर नहीं जा था और ये दल से ज़्यादा मैं तरजी दिल के रिस्ते को देता हूँ और वो दिल का रिस्ता था है और रहे गए तो ये इस बार के विदान सभा चुनाओं में दल के साथ में आपका दिल लगने वाला है? कांग्रेस पार्टी से मैंने इस्थिफा दिया था और तब तक मैं कोई नया दल भी नहीं बना था मैं जोगी जी के पास गया और मैंने उसे आगरा किया कि हम लोगों को एक दल बनाना चाहिए जोगी जी भी इस से सेमत हुए और जोगी जी के नेतित में कोटमी सुनार में जो प्रस्ताव दल बनाने का रखना था वो मैंने रखा था और वहीं पर जन्ता कांग्रेस जोगी की स्थापना का सहथ धान्तिक नेड़ना लिया गया और ठाठापुर में दल का नाम करण हुआ तो जोगी जी के संग जन्ता कांग्रेस 36 घड़जे में जाके हमने चुनाओ लड़ा और उस वकद पांच लोग जीत करके आए उसमें जोगी जी का स्वर्गवास हो गया देवरत सिंग का स्वर्गवास हो गया और मुझे पार्टी से निकाल दिया गया मैं अभी कुछ दिनों पहले एक बयान भी दिया था कि मैं अभी चोराहे में खड़ा हूँ मैं ये तै करूंगा कि मुझे कहा जाना है और मैं आपको आस्वस करना चाहता हूँ सभी को बोलना चाहता हूँ कि बहुत जल्द मैं अपना निर्णे लूँगा और मीडिया के समझ में मुझे जहां जाने है इतना बड़ा मंच है धरमजीत जी आपके सामने पूरे प्रदेश की जनता आपको सुन रही है अगर आप यही पर एलान कर सकें चुकि जनता ही यह जानना चाहती है कि आखिर धरमजीत जी के मन में है क्या क्योंकि लगातार भारती जनता पाटी के तरफ से भी बात आती है तो दूसरी तरफ चरणता स्मेन्त आपको political निर्णे नहीं किये जाते हैं मैं जहां भी जाना चाहूंगा वहां के निताओं से मिलूँगा उनकी सहमती लूँगा उनका असिरवाद लूँगा उनका साथ लूँगा और मैं निर्णे कर लूँगा अब निर्णे के लिए बहुत ज़्यादा देरी नहीं है वह जल्दी निर्णे होने वाला है मैं आपको बता देगी अब लोर्मी से ही चुनाव लड़ रहे हैं या फिर किसी और विदान सबक शितर में जा रहे हैं अब जब मैं जिस दल में जाओंगा वहां तेह होगा कि मुझे कहां से चुनाव लड़ना है मैं अगर अपने गाओं पंडरिया जाता हूँ तो वहां चर्चा हो जाती है कि मैं पंडरिया से लड़ूंगा लोर्मी का मैं विधाया कूं वहां से चर्चा होती ही है रस्ते में तकहतपुर पढ़ता है तो वहां के बारे में तो ज़्यादा तेज चर्चा हो जाती है तो चलिए आपके संग में कम से कम एक ऐसा व्यक्ति तो बैठा है जो मैं यहां से वहां तक कहीं से भी हो कहां से लड़ोंगा वो बता दूना तकहतपुर वाला मेरा अगला सवाल था आपने उसका हिंट पहले ही उसमें दे दिया